Hello friends, W S cube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूँ। आज C language को यूज़ करते हुए हम लोग एक और अलग टाइप के पैटर्न को बनाने वाले हैं। तो आज का जो मेरा पैटर्न आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इस बार मुझे पिछले प्रोग्राम से बिल्कुल उल्टा काम करना है, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया, ए बी सी डी को प्रिंट किया था, लेकिन इस बार हमारे पास प्रिंट क्या आ रहा है, ओ एन एम एल के, मतलब उल्टा हम लोग प्रिंट कर रहे हैं, ए टू ओ नहीं जाके ओ से ए जा रहे हैं। एक तो यहाँ पर ये बात हो गई, ये उल्टा जा रहे हैं। साथ में क्या हो रहा है, हमारे पास जो है इस बार फाइव कॉलम्स प्रिंट हो रहे हैं एक साथ रो नंबर वन में ही। इसी टाइप से नेक्स्ट रो में देख सकते हैं फोर कॉलम्स प्रिंट हो रहे हैं, थ्री टू वन, और अब इस बार हमारा स्पेस जो है, जो पहले फोर थ्री टू वन हो रहा था, इस बार हमारे स्पेस जो है वो रो नंबर फोर में देखेंगे तो वन है। रो नंबर थ्री के अंदर अगर आप देखेंगे या कह सकते हैं जो यहाँ पर जो आपके पास नेक्स्ट थर्ड रो है, है ना, ये फर्स्ट रो में तो आप देख सकते हैं वहाँ कुछ प्रिंट हो नहीं रहा है। नेक्स्ट रो में देखेंगे तो आपको वहाँ पर एक स्पेस, ऐसे ही नेक्स्ट दो स्पेस, ऐसे ही नेक्स्ट रो में थ्री स्पेस और नेक्स्ट में फोर स्पेसेस आपको दिख रहे हैं। तो ये जो पैटर्न है वो हम लोग कैसे बनाएंगे, इसका लॉजिक क्या है, वो थोड़ा हम लोग एक बार पहले डिस्कस करते हैं और फिर उसके अकॉर्डिंग हम लोग अपना पैटर्न का कोड लिखेंगे। तो देखिए लॉजिक क्या है, देखिए लॉजिक जो है वो बड़ा सिंपल है। आपको यहाँ पर ना अब रो और कॉलम को हैंडल करना है। लाइक आप जानते हैं फाइव रोज और फाइव कॉलम्स हैं हमारे पास। इन फाइव रोज और फाइव कॉलम्स में हमको क्या करना होता है, हर बार रो और कॉलम्स की वैल्यूज को सेट करना होता है। यहाँ स्पेस है, स्पेस को भी देखना है आपको, ठीक है। आप ये भी जानते हैं कि कॉलम्स जो होते हैं वो हमेशा रो के ऊपर डिपेंड होते हैं। तो यहाँ पर देखिए टोटल कितने कॉलम है, फाइव, यहाँ पर फोर, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर टू, यहाँ पर वन। तो मैं ये कह सकता हूँ कि आपके पास जो रो की वैल्यू, अगर मैं इसको फाइव, ठीक है, इसको मैं फोर, इसको मैं अगर थ्री, इसको मैं टू और इसको अगर मैं वन करता हूँ तो अपना काम हो जाएगा। रो की वैल्यू को कहाँ से शुरू किया, फाइव से वन टाइम तक, ठीक है। अब इसके अलावा क्या काम किया अपन ने, तो यहाँ एक और चीज़ देखते हैं, कॉलम्स। अब कॉलम्स कहाँ से शुरू हो रहे हैं, तो देखिए फाइव से फाइव, अगर मैं इसको कहूँ तो आप देख सकते हैं ये कहाँ से शुरू हुए हैं, फोर से, ठीक है, ये कहाँ से शुरू हो रहे हैं, थ्री से, ये कहाँ से, टू से, और ये वन से। अब इसका मतलब क्या हो गया, देख सकते हैं आप, अगर मैं इसको कहूँ एक से पाँच तक आए आप, ठीक है, वन टू फाइव, इसको देखिए वन टू फोर, इसको देखिए वन टू थ्री, इसको देखिए वन टू और इसको वन, है ना। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि कॉलम आपका शुरू कहाँ से हो रहा है, वन से लेकर के आर टाइम्स तक। चलिए पहले मैं एक बार रो लिख देता हूँ, मैं लिख दूंगा आर इक्वल्स टू, are कहाँ से शुरू हो रहा है आपका फाइव से, कहाँ तक चलने वाले हैं आप, वन टाइम तक। इस रो में जब आप आओगे तो इस रो में क्या काम करना है आपको, पहले कॉलम प्रिंट करना है ना। हालांकि स्पेस आपको दिख रहा होगा, मैं सिर्फ फर्स्ट रो के अकॉर्डिंग अगर बात करूँ तो मुझे क्या प्रिंट करना है, कॉलम। कॉलम कहाँ से शुरू हो रहा है, तो मैं कह सकता हूँ कॉलम मेरा वन से शुरू होगा और कहाँ तक जाएगा, रो के अकॉर्डिंग वन टू are, यानी कि एक से पाँच, एक से चार, एक से तीन, एक से दो, एक से एक, ठीक है, ये आपको देखना है। फिर इसके अलावा मेरे स्पेसेस भी है, तो स्पेसेस को अगर हम देखें तो सेकंड रो में आपको पता चलेगा कि रो नंबर फोर पे एक स्पेस आ रहा है। ऐसी रो नंबर अगर आप नेक्स्ट देखेंगे थ्री वाली, तो वहां पे टू स्पेसेस आ रहे हैं। तो मैं अगर ये करता हूँ, जैसे कि मेरे पास सपोज एस पी जो है, एस पी की वैल्यू कहाँ से शुरू कर दूँ, फोर से, फोर से आर, फोर से फोर एक मिल जाएगा, फोर से थ्री दो मिल जाएंगे, फोर से टू आपको फिर से आपको जो नेक्स्ट आपको चाहते हैं थ्री स्पेसेस, ऐसे ही फोर से वन में फोर स्पेसेस आपको मिल जाएंगे, लाइक फोर थ्री टू वन, है ना। तो हमारा पर्पस सॉल्व हो जाएगा। लाइक हम लोग ये चाह रहे थे कि एस पी फोर से आर अगर सेट हो जाए तो हमें उतने स्पेस भी मिल जाएंगे, ठीक है। और फर्स्ट रो में अगर आप देखेंगे तो क्योंकि पॉसिबल है नहीं, वहाँ स्पेस नहीं चाहिए, तो इसलिए हमने जो स्पेस की वैल्यू वो कहाँ से शुरू की है, फोर से, ठीक है। अब इसमें प्रिंट क्या हो रहा है, प्रिंट वाली बात भी कर लेते हैं। तो इसमें प्रिंट क्या हो रहा है, इसमें प्रिंट कर रहे हैं हम लोग कोई कैरेक्टर, ठीक है, परसेंटेज सी, क्योंकि ये आपके पास एक फॉर्मेट स्पेसिफायर है, मैंने इसको लिख दिया परसेंटेज सी। अब ना कोई एक वेरिएबल होगी, सपोज उसका नाम आप आई भी ले सकते हो, कुछ भी ले लीजिए। मैं अगर एक काम करता हूँ, ऊपर जाके लिख देता हूँ आई, मुझे यहाँ पे ये ध्यान रखना है आई, आई की वैल्यू सेट करनी है। अब आप कहाँ से करना चाहते हैं, तो देखिए इसको हम लोग कह सकते हैं कैपिटल सिक्सटी फाइव, ठीक है। ये ए का मतलब होता है sixty five, sixty six, sixty seven, sixty eight, sixty nine, seventy, seventy one, seventy two, seventy three, seventy four, seventy five, seventy six, seventy seven, seventy eight और सेवेंटी नाइन। तो अगर मैं इसको ये लिख देता हूँ कि ये सेवेंटी नाइन से शुरू हो, ठीक है, ये मैं क्या कह रहा हूँ, आस्की वैल्यू आप जानते हैं सिक्सटी फाइव कैपिटल ए की आस्की होती है, वैसे ही मैंने काउंट करी तो सेवेंटी नाइन से शुरू कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पर जो है अब से आई की वैल्यू क्या है सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन पे जो कैरेक्टर बनता है कैपिटल ओ वो प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद आपको क्या करना है, अपनी आई को प्लस प्लस, ठीक है। तो लॉजिक जो है वो बड़ा सिंपल था, इस लॉजिक को अब हमको क्या करना है, अप्लाई करना है, अपने कोड पे लिखेंगे हम लोग, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ चलते हैं आगे और अब अपना कोड देखते हैं। देखिए कोड क्या है, मैं लिख देता हूँ hash include S T D I O dot H, ठीक है। एक हेडर फाइल को यहाँ मैं इंक्लूड कर लेता हूँ और फिर इसके अंदर जाके अपन को क्या करना होगा, मैं लिख दूंगा इंटीजर मेन, मेन फंक्शन शुरू, मेन फंक्शन के अंदर जाके लास्ट में क्या लिखना है आपको, रिटर्न जीरो, बस इतना सा काम। इसमें आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर अपनी वेरिएबल्स डिक्लेयर करनी है। तो मैं लिख दूंगा integer R C S P और एक आई, और आई की वैल्यू कहाँ से शुरू करेंगे हम लोग, सेवेंटी नाइन से, ठीक है। इसके बाद क्या करना है आपको, आपको सीधा सा फॉर लूप चलाना है। तो फॉर लूप कहाँ से शुरू होगा, रो के लिए देख सकते हैं पूरा जो लॉजिक है आपके सामने रखा है मैंने। आर कहाँ से शुरू होगा, आर इक्वल्स टू फाइव से शुरू होगा, आर इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू वन है तब तक आपका आर चलता जाएगा, तो आर माइनस माइनस मतलब फाइव फोर थ्री टू वन खत्म। इसके अंदर आपको कुछ काम करना है, क्या काम करना है, स्पेसेस सेट करना है। तो क्या लिख दोगे, for S P, S P कहाँ से शुरू होगा, फोर से, ठीक है। कहाँ तक चलना है आपको, फोर थ्री टू वन इस टाइप से चलेंगे ना आप, जैसे लास्ट वाले रो में अगर आप हैं तो फोर थ्री टू वन, ठीक है। तो मैं क्या लिख दूंगा, S P equals to four.
S P equals to four, फिर S P is greater than और इक्वल्स टू आर है, तब तक आपको एस पी को क्या करना है, माइनस माइनस, ठीक है। इसमें क्या करना है, आपको प्रिंट करना है। ये लीजिए पूरा कोड आपके सामने लिखा हुआ पड़ा है, ऊपर भी ये आपके स्पेसेस प्रिंट कर देगा, जितने भी स्पेसेस आप चाहते हो। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, तो मैं लिख दूंगा फॉर सी, सी की वैल्यू कहाँ से शुरू हो रही है आप देख सकते हैं वन से, ठीक है। कहाँ तक जा रहे हो आप, आर टाइम्स तक, C is less than और इक्वल्स टू आर है तब तक चलते जाइए, और सी आपका क्या होगा, प्लस प्लस। इसके बीच में आपको क्या करना है, बस प्रिंट करना है। क्या प्रिंट करेंगे, परसेंटेज सी, पूरा कोड लिखा हुआ है आप देख सकते हैं। आई की वैल्यू जो भी है वो प्रिंट करा दीजिए आप। बस आई को आपको क्या करना है, माइनस माइनस, क्योंकि एक बार आपके आई की वैल्यू ओ प्रिंट करेगा, मतलब 79, फिर 78, फिर उसके बाद आपके पास जो भी नंबर है लाइक 77, 76, 75, इस तरीके से हम चलते जाएंगे, ठीक है। तो आप देखेंगे ये सब कुछ प्रिंट करने के बाद हमें क्या चाहिए, एक न्यू लाइन और चाहिए, तो स्लैश एन आपको डालना है। वो किस लिए, क्योंकि आप चाहते हैं कि जैसे आपके कॉलम्स प्रिंट हो जाएंगे उसके बाद आपको न्यू लाइन लेनी है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने क्या कर दिया, अपना कोड जो है वो कंप्लीट कर दिया। बीच के स्पेसेस जो है उसको मैं एक बार हटा देता हूँ, ठीक है, ताकि अपन को कोड भी पूरा दिखता रहेगा और साथ में लॉजिक भी दिखेगा। तो मैंने फाइल को सेव कर दिया है, बस मुझे क्या करना है, एफ इलेवन की प्रेस करनी है। आप देखेंगे आपके सामने बिल्कुल वैसा ही आउटपुट आया जैसा हम लोग बात कर रहे थे, उल्टा है, नीचे से देख लीजिए A B C D F G H, ठीक है। तो इस टाइप से जो है हमने थोड़ा आज एक अलग टाइप का पैटर्न डिस्कस किया है। ऐसे ही आगे के वीडियो में भी हम लोग और ऐसे अलग अलग टाइप के पैटर्न को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।